Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU में हर साल Academic Council का मीटिंग होता है जिसमें सभी इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए जाते हैं और Academic Council के हेड होते हैं खुद वाइस चांसलर। नाउ इस बार जो Academic Council का मीटिंग 13 जून 2022 को कंडक्ट करवाया गया उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए गए हैं और उसी में से ये एक डिसीजन लिया गया जो one of the best decision है जो भी अभी तक Academic Council के मीटिंग में लिया गया होगा। और ये डिसीजन को मैं खुद हाईली अप्रिशिएट करता हूं एंड I think आप लोग भी इससे, अ, एग्री करते होंगे। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा ना। इस, अ, डिसीजन के बारे में हम लोग डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हर एक एक ट्रस्टेड information पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और IGNOU के रिलेटेड किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा information के लिए कैसे कॉल करना है ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। Now Academic Council का जो मीटिंग हुआ है जिसमें ये डिसीजन लिया गया है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, pdf फाइल टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया गया। नाउ ये जो डिसीजन लिया गया है उसमें क्या बताया गया ध्यान से समझिएगा। सब्जेक्ट में तो आप लोग को लगेगा multiple entry and multiple exit facility for IGNOU program, लेकिन ये है क्या? देखो, इससे पहले आप लोग को पता हो, होगा कि IGNOU में जो भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम होते हैं उसमें होता ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट के साथ आपने देखा होगा कि 6 साल मैक्सिमम आप लोग को टाइम दिया जाता है ग्रेजुएशन कंप्लीट करने का, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट एक साल कंप्लीट करके यानी कि फर्स्ट ईयर कंप्लीट करके उसके बाद से छोड़ देते हैं, या फिर 6 साल कंप्लीट हो जाता है लेकिन थर्ड ईयर कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट के साथ क्या होता है कि उनका पूरा डिग्री बर्बाद हो जाता है, कुछ भी नहीं मिलता है उनको, है ना। लेकिन अभी ये चीज चेंज हो रहा है जुलाई 2022 से। क्या चेंजेस हो रहा है? अगर मान लो आपने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया B A G, B com G, B S C G, B C A program में, और आपने एक ईयर कंप्लीट किया, फर्स्ट ईयर कंप्लीट किया, उसके बाद से छोड़ दिया पढ़ाई, तो आपका डिग्री वेस्ट नहीं होगा। आपको फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने के बाद से अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट मिलेगा। मान लो आपने सेकेंड ईयर कंप्लीट किया, थर्ड ईयर कंप्लीट नहीं कर पाए, या तो आपका पूरा वैलिडिटी खत्म हो गया 6 साल का, या फिर किसी भी कारणवश आपने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दिया, तो आपका डिग्री वेस्ट नहीं जाएगा। अगर 2 साल आपने कंप्लीट किया तो आपको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा मिलेगा, और अगर आपने तीनों साल कंप्लीट कर लिया तो एज यूजुअल आपको अंडर ग्रेजुएट की डिग्री मिलेगी, यानी कि नॉर्मली जो आप लोग को B A, B com, B S C या बैचलर की डिग्री मिलती है। सो जुलाई 2022 Session से IGNOU का रूल पूरा चेंज हो रहा है एंड ये सभी रूल्स जुलाई 2022 Session से इंप्लीमेंट हो गए। एंड ये इतना अच्छा रूल मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका 6 साल पूरा कंप्लीट हो गया, लेकिन एक या दो पेपर के बाद उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ और उनका पूरा 6 साल बर्बाद हो जा रहा था, कुछ भी उनको नहीं मिल पा रहा था, ठीक है ना। तो अभी कम से कम अगर ऐसा किसी स्टूडेंट के साथ हुआ तो उनको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा तो मिलेगा, अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट तो मिलेगा, पूरा वेस्टेज तो नहीं होगा, है ना। तो ये बहुत अच्छा डिसीजन है। साथ ही साथ एक और ये भी चीज़ है कि मान लो आपने अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट करके छोड़ दिया पढ़ाई और बाद में आपको मन किया कि हाँ चलो ठीक है मैं ग्रेजुएशन कंप्लीट करता हूँ, तो फिर से आपको डायरेक्टली सेकेंड ईयर में लेटरल एंट्री मिलेगा। या फिर अगर आपने सेकेंड ईयर के बाद से छोड़ दिया पढ़ाई और बाद में आपको मन किया कि हाँ ग्रेजुएशन मुझे कंप्लीट करना है, तो आपको डायरेक्टली थर्ड ईयर में लेटरल एंट्री मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि आपने फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के बाद से छोड़ दिया, बाद में फिर आओगे तो फिर से फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। ये भी बहुत अच्छा रूल है कि लेटरल एंट्री दिया जाएगा, जहां से आपने छोड़ा है वहीं से आप कंटिन्यू कर सकते हो। सो ये डिसीजन बहुत अच्छा है। खैर, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं क्लैरिफाई कर दूं कि ये जो डिसीजन है ये पहले वाले स्टूडेंट के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, यानी कि अभी इससे पहले जितने भी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया होगा जुलाई 2022 से पहले, उनके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। ये जुलाई 2022 में जो एडमिशन लेंगे या इसके बाद जो आने वाले फ्यूचर में एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए सारा रूल्स एप्लीकेबल होगा। ओके ना इसी को लेकर ये पांच पन्नों का नोटिफिकेशन, पूरा डिटेल नोटिफिकेशन जारी किया गया। आप लोग पढ़ सकते हो, मैं आप लोग को बस सिंपल शब्दों में बता दे रहा हूँ, ठीक है, वर्ड बाय वर्ड नहीं बता रहा हूँ, बस मैंने पूरा पढ़ लिया है, बस मैं आपको रूल्स एंड रेगुलेशन बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले ये जो रूल है वो सिर्फ B S G, B com G, B S C G और बीसीए प्रोग्राम के लिए ही एप्लीकेबल है। तो इनिशियली अभी सिर्फ चार प्रोग्राम के लिए एप्लीकेबल है, बाकी अदर प्रोग्राम के लिए भी एप्लीकेबल हो सकता है, लेकिन वो देखने वाली बात होगी। अभी के लिए फिलहाल सिर्फ चार प्रोग्राम के लिए ही ये रूल एप्लीकेबल है, मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया, B S G, B com G, B S C G और बीसीए प्रोग्राम के लिए। ना इसके टर्म एंड कंडीशन भी बहुत ज़्यादा है मल्टीपल एग्जिट और मल्टीपल एंट्री का। एक एक करके बात कर लेते हैं, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहली बात जो मैंने आप लोग को अभी बताया कि अगर आपने फर्स्ट टू सेमेस्टर कंप्लीट कर लिया या फिर 40 से 44 क्रेडिट, क्योंकि कुछ प्रोग्राम का 40 है कुछ का 44 क्रेडिट है, तो अगर आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिया तो आपको अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आपने दो ईयर कंप्लीट कर लिया तो आपको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा मिलेगा। तो फर्स्ट ईयर कंप्लीट किया तो यानी कि आपने 40 से 44 क्रेडिट तक अर्न कर लिया है, और सेकेंड ईयर कंप्लीट कर लिया दैट मीन्स 80 से 88 क्रेडिट तक आपने कंप्लीट कर लिया है। तो अगर आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट किया तो अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट, अगर सेकेंड ईयर कंप्लीट किया तो आपको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा मिलेगा। और अगर आपने एग्जिट किया तो ये सर्टिफिकेट और डिप्लोमा मिलेगा कैसे, तो उसके लिए आपको अलग से डिमांड करना होगा। दैट मीन्स बस डिमांड क्या है, एक फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा और पेमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद से आपको मिल जाएगा। वो जब फॉर्म रिलीज हो जाएगा तो मैं बताऊंगा टाइम टू टाइम, उससे कोई टेंशन की बात नहीं है। उसके बाद से आ, ये तो हुआ एग्जिट। एग्जिट का सिंपल है कि आ, बस अगर आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट किया तो under graduate certificate, second year complete किया तो अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा। अब एंट्री का बात सुन लीजिए कि अगर मान लो आ, किसी स्टूडेंट ने अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट करके उसके बाद से छोड़ दिया, अब उसको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा में एंट्री लेना है, ठीक है, तो ये काम वो छः साल जो मैक्सिमम एडमिशन का पीरियड है उसी बीच में ही कर सकता है। सपोज मान लो किसी ने 2020 में एडमिशन लिया, ठीक है, सपोज अच्छा 2022 से एप्लीकेबल है तो 2022 का ही एग्जांपल लेते हैं, नहीं तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे। 2022 में अगर किसी ने एडमिशन लिया तो 2028 के बीच में ही वो लोग लेटरल एंट्री ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि 10 साल 15 साल के बाद वो लोग अगर चाहें तो लेटरल एंट्री लेंगे, ऐसा नहीं। सो बात समझ में आया आप लोग को, जो एडमिशन का मैक्सिमम पीरियड है छः साल, उसी के अंदर ही लेटरल एंट्री ले सकते हैं। ओके ना दोनों पॉइंट में बोला गया है, जैसे मैंने आप लोग को बताया कि अगर आपने अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट लिया है, यानी कि एक साल के बाद आपने अगर एग्जिट कर लिया है तो फिर आपको डायरेक्टली सेकेंड ईयर में लेटरल एंट्री मिल जाएगा। अगर आपने अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा लिया है, यानी कि सेकेंड ईयर के बाद से अगर एग्जिट ले लिया तो आपको डायरेक्टली थर्ड ईयर में एंट्री मिल जाएगा, लेटरल एंट्री मिल जाएगा। उसके लिए आपको बस ग्रेड कार्ड और सर्टिफिकेट का कॉपी सबमिट करना होगा। उसके बाद से जो भी आपने यूजी सर्टिफिकेट या यूजी डिप्लोमा जो आपने कंप्लीट किया है, यानी कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, उसमें जो भी क्रेडिट आपने अर्न किया वो ट्रांसफर हो जाएगा। उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया। छः नंबर पॉइंट इंपॉर्टेंट है, उसमें ये बताया गया कि अगर मान लो आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिया है और अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट आपको मिल गया, उसके बाद से आपको लेटरल एंट्री मिलेगा, तो फिर आपके पास कितना टाइम रहेगा ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के लिए? तो आपके पास रहेगा चार साल, ठीक है। अगर आपने अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा लिया, उसके बाद से फिर लेटरल एंट्री ले रहे हो, डायरेक्टली थर्ड ईयर में आपको एडमिशन मिल रहा है, तब आपको जो थर्ड ईयर कंप्लीट करने के लिए टाइम रहेगा वो होगा दो साल, ठीक है। और जो मैक्सिमम पीरियड है वो यूजीसी के नॉर्म के हिसाब से आई मीन स्पेसिफाइड ऑलरेडी किया हुआ है। ऑलराइट, नाउ उसके बाद से एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है, मान लो कोई स्टूडेंट ने अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट या अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा लेने के बाद से अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम को छोड़ दिया और बाद में उसने छः साल के अंदर में लेटरल एंट्री भी नहीं लिया, तो फिर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। तब उनको क्रेडिट ट्रांसफर का रूल एप्लीकेबल होगा और उसी को उनको फॉलो करना होगा जो यूनिवर्सिटी की तरफ से बनाया गया है। और दस नंबर पॉइंट में भी यही बोला गया कि जो भी स्टूडेंट ने स्वयं एंड मॉक से अपना क्रेडिट अर्न किया है उनके ऊपर भी क्रेडिट ट्रांसफर का जो रूल यूनिवर्सिटी का है वो लागू होगा। ग्यारह नंबर पॉइंट में बोला गया है कि जो भी स्टूडेंट लेटरल एंट्री लेंगे तो उनको एक सेपरेट इनरोलमेंट नंबर प्रोवाइड किया जाएगा और उसके बाद से जो भी क्रेडिट उन्होंने अर्न किया है वो सभी ट्रांसफर कर दिया जाएगा। जिस तरीके से क्रेडिट ट्रांसफर का फैसिलिटी जो भी स्टूडेंट यूज़ करते हैं तो उनको जिस तरीके से करना पड़ता है वही लेटरल एंट्री में भी यूज़ होगा, यानी कि आपको फिर से एडमिशन लेना पड़ेगा एंड आपको सेपरेट इनरोलमेंट नंबर दिया जाएगा और उसके बाद से जो भी क्रेडिट आपने अर्न किया है वो फिर ट्रांसफर हो जाएगा। ओके ना ये हुआ मल्टीपल एंट्री का जो IGNOU के स्टूडेंट है उनके लिए। ना अदर जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं वो लोग भी IGNOU में फिर मल्टीपल एंट्री ले सकते हैं। उनके लिए थोड़ा सा रूल में चेंजेस हैं। क्या क्या रूल है उनके लिए? ये बोला गया है कि uh, जो भी स्टूडेंट बाकी अदर यूनिवर्सिटी से IGNOU में अपना क्रेडिट ट्रांसफर करना चाहते हैं, आई मीन लेटरल एंट्री लेना चाहते हैं, तो उनको कम से कम 50% का तो क्रेडिट IGNOU से अर्न करना होगा। इवन अगर उन्होंने अदर यूनिवर्सिटी में ज़्यादा भी क्रेडिट अर्न कर लिया होगा तब भी उनको 50% कम से कम क्रेडिट IGNOU से अर्न करना पड़ेगा और उसके लिए उनको दो साल कम से कम यूनिवर्सिटी में गुजारना पड़ेगा। बात समझ में आ रहा है आप लोग को? मान लो अगर किसी स्टूडेंट ने I mean one thirty two credit में आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होता है, हंड्रेड क्रेडिट उन्होंने अर्न कर लिया है, तो उनका हंड्रेड क्रेडिट पूरा ट्रांसफर नहीं होगा, उनका एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट आपको IGNOU से करना पड़ेगा, ठीक है, और बाकी 50 परसेंट आपका ट्रांसफर हो जाएगा। उसके बाद से इसमें भी वही रूल बताया गया आप लोग को जो IGNOU के स्टूडेंट के लिए है, बाकी अदर यूनिवर्सिटी के लिए भी सेम है कि अगर आपने अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट किया है तो फिर आपको अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा में, सॉरी सेकंड ईयर में एंट्री मिल जाएगा, और अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है, अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा या सेकंड ईयर के बाद छोड़ा हुआ है, तो आपको डायरेक्टली थर्ड ईयर में एंट्री मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो टाइम पीरियड है कंप्लीट करने का, उसके लिए बोला गया है कि भले आपने आई मीन ज़्यादा भी क्रेडिट अर्न कर लिया होगा, लेकिन IGNOU का जो रूल है कि 50% ही आप आई मीन क्रेडिट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, 50% आपको IGNOU से ही अर्न करना पड़ेगा, तो आपको दो साल कम आई मीन बिताना पड़ेगा और उसके बाद से कंप्लीट करना पड़ेगा IGNOU की डिग्री, ठीक है ना। इसको अच्छे से मैं समझाता हूँ। जैसे कि मान लो अगर आपने सेकेंड ईयर ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया तो IGNOU में अगर आप डायरेक्टली थर्ड ईयर में एडमिशन लोगे या लेटरल एंट्री लोगे तो आपका तो सिर्फ एक साल में आप चाहो तो कंप्लीट कर ही सकते हो, है ना। लेकिन आ, क्योंकि आप अदर यूनिवर्सिटी से आ रहे हो और आपको 50% IGNOU से ही अर्न करना होगा, तो इवन अगर आपका थर्ड ईयर में भी लेटरल एंट्री हो रहा है तब भी आपको दो साल यूनिवर्सिटी में गुजारना पड़ेगा। वही ये चीज़ बोला गया है कि entry admission to third year of the program of the same stream, since they will be allowed credit transfer for only 50% of the credit earned in uh, other uh, higher education institute, they will stay with IGNOU for at least two years to complete the rest of the 50 credit. समझ में आया बात? और इन सब चीज़ के लिए आपको ग्रेड कार्ड और सर्टिफिकेट की कॉपीज सबमिट करनी पड़ेगी। एंड uh, वही बोला गया कि जो भी अंडर ग्रेजुएट और सर्टिफिकेट या अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा जो भी आपने क्रेडिट अर्न किया है वो फिर ट्रांसफर हो जाएगा। और उसके बाद से जो सात नंबर आठ नंबर जो रूल है या नौ नंबर दस नंबर रूल है वो सेम वही रूल है जो मैंने ऊपर में आप लोग को बताया, ठीक है ना। तो वो चीज़ आप वीडियो को रिमाइंड करके ये देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। सेम वही चीज़ को यहाँ पे लिखा हुआ है। और नीचे में जो रजिस्ट्रार हैं एसआरडी डिवीजन के डॉक्टर हिमांशु कुमार बासु, उनका साइन दिया गया है। और इस नोटिस को सभी रीजनल सेंटर, सभी रीजनल डायरेक्टर को भी भेजा गया है ताकि वो लोग भी अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे जल्द से जल्द इसको अपलोड कर दें। सो यही सब था इस वीडियो में IGNOU के Academic Council के मीटिंग में मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट का जो नया फैसिलिटी IGNOU में पहली बार स्टार्ट किया गया है उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल information दे रहा था और सभी रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में आप लोग को information दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सभी information यूजफुल लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस रूल्स के बारे में पता चल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड information पाने के लिए मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.